पर इसका असर भी हुआ था रूजवेल्ट की विरासत को 1982 में पूर्व अमिर की राष्टपती दोनार्ड डीगन ने समख़ाए करिंद्र मोजी ने रेडियों पर मन की बात कहनी शुरू करती है दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है एक वो जिनके लिए रेडियो मजबूरी है तो रविवार होगा और समय प्रातक 11 बजे का होगा तो आपको भी सुईधा रहेगी और मुझे भी संतोस होगा कि मैं मेरे मन की बात आपके मन तक पहुँचाने में सफल हुआ हूँ आज जो विजधा दसमी का पर्व मनाते हैं मैंने ये भी मन में सोचा है कि जब भी बात करूंगा तो रविवार होगा और समय प्रातक 11 बजे का होगा तो आपको भी सुईधा रहेगी और मुझे भी संतोस होगा कि मैं मेरे मन की बात आपके मन तक पहुँचाने में सफल हुआ हूँ आज जो विजया दस्मे का पर्व मनाते हैं यह विजया दस्मे का पर्व बुराईयों पर अच्छाईयों का विजय का पर्व है लेकिन एक सिमान गनेश वेंकरादरी मुंबई के सज्जन उन्होंने मुझे मेल भेजा अनोना कहा कि विज्ञा दस्मे में हम अपने भीतर की दस बुराईयों को खत्म करने का संकल्प करें मैं उनके इस सुझाव के लिए उनका भारव्यक्त करता हूँ हर कोई जुरूर सोचता होगा अपने अपने भीतर की जितनी ज़्यादा भुराईयों पर को पराजय करके विज्ञा प्राप्त करें लेकिन राष्टर के रूप में मुझे लगता है कि आओ विज्ञादस्मी के पावन पर्व पर हम सब गंदकी से मुक्ति का संकल्प करें और गंदकी को खत्म करकर के विज्ञादस्मी के पर्व पर हम यह संकल्प कर सकते हैं कल दो अक्तुबर महत्मा गांधी की जन्म जैन्ति पर स्वच्छ भारत का एक अभियान सवासो करोड देश वाशियों ने आरंब किया है मुझे विश्वास है कि आप सब इसको आगे बढ़ाएंगे मैंने कल एक बात कही थी स्वच भारत अभियान में कि मैं नव लोगों को निमंत्रित करूँगा और वे खुद सफाई करती हुए अपनी वीडियो को सोशल मीडिया में अपलोड करेंगे और वे और नव लोगों को निमंत्रित करेंगे आप भी इसमें जुड़ी है आप सफाई कीजिए आपके नव जिन लोगों को आप आवान करना चाहते हैं उनको कीजिए बेवी सफाई करें आपके साथे मित्रों को कहिए बहुत उपर जाने की ज़रूत नहीं है वो और नव लोगों को कहे, वो और नव लोगों को कहे, धिरे धिरे पुरे देश में ये माहोल बन जाएगा मैं विश्वास करता हूँ, इस काम को आप आके बढ़ाएंगे हम जब महात्मा गांधी की बात करते हैं, तो खादी की बात बहुत स्वाभावी ध्यान responses मैं आपको खादी धारी बनने के लिए नहीं कहा रहा हूँ, आप उन खादी धारी होने का वुरत करे यह भी नहीं कहा रहा हूँ मैं सरी इतना कहता हूँ कि कम से कम एक चीज भले हाइनकर्चिफ हो भले घर में नहने का तौलिया हो भले हो सकता है बेडशीट हो तक्ये का कवर हो, परदा हो कुछ तो भी हो अगर परिवार में हर प्रकार के फैबरिक का शौक है हर प्रकार के कपड़ों का शौक है तो एक यह भी तो होना चाहिए और यह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आप खादी का वस्त्र खरीते हैं तो एक गरीब के घर में दिवाली का दिया जलता है और इसलिए एक आठ चीज और इन दिनों तो दो अक्तुबर से लेगे करीब महीने भर खादी के बाजार में स्पेशल डिसकाउंट होता है उसका फाइदा भी उठा सकते हैं एक छोटी चीज और आगर है पुर्वग इसको करिए आप देखिए गरीब के साथ आपका कैसा जुड़ाव आता है उस पर आपको कैसी सफलता बिती है मैं जब कहता हूँ सवासो करोड देशवासी आप तक क्या हुआ है हमको लगता है कि सब कुछ सरकार करेगी और हम कहां रह गए हमने देखा है अगर आगे बढ़ना है तो सवासो करोड देशवासीों को करना पड़ेगा हमें खुद को पहचानना पड़ेगा अपनी शक्ति को जानना पड़ेगा और मैं सच बताता हूँ हम भिश्व में अजोर लोग है आप जानते हैं हमारे ही विग्यानिकों ने कम से कम कर्च में मार्श पहुँचने का सफल प्रयोक सफलता पुर्वक पारप कर दिया हमारी ताकत में कमी नहीं है सिर्ब हम अपनी शक्ति को भूल चुके हैं अपने आप को भूल चुके हैं हम जैसे निरास्नित बन गए हैं नहीं मेरे प्यारे भायों बहनों ऐसा नहीं हो सकता स्वामी विवेकानन अक्सर एक बात हमेशा बताया करते थे शायद ये बात उन्होंने कई बार लोगों को सुनाई होगी विवेकानन जी कहते थे कि एक बार एक शेरनी अपने दो छोटे छोटे बच्चों को लेकर के रास्ते से गुजर रही थी दूर से उसने भेड का जुंड देखा तो शिकार करने का मन कर गया तो शेरनी उस तरफ दोड पड़ी और उसका एक बच्चा भी उसके साथ दोडने लगा तेकि दूसरा बच्चा पिषड गया शेरनी भेड का सिकार करते हुए आगे बढ़ गए एक बच्चा भी चला गया लेकिन एक बच्चा भी शड़ गया जो बच्चा भी शड़ गया उसमें एक माता भेड ने उसको पाला पोसा बढ़ा किया और वो शेर भेड के बीच्चे ही बढ़ होने लगा उसकी बोलचाल, आदते सारी भेड जैसी हो गए उसका हसना, खेलना, बैटना, उठना सब भेड के साथ ही हो गया एक बार वो जो शेरनी के साथ बच्चा चला गया था वो अबढ़ हो गया था उसने एक भार इसको देखा मेरी आवाज देखिए मेरी बास्चित का तरीका देखिए तो शेर ने कहा कि चलो मैं दिखाता हूँ तुम कौन हो उसको एक कुए के पास ले गए और कुए में पानी के अंदर उसका चेहरा दिखाया और खुद के चेहरे के साथ उसको कहा देखो हम दोनों का चेहरा एक है मैं भी शेर हूँ तुम भी शेर हो और जैसे ही उसके भीतर से आत्पसमान जगा उसके अपनी पहचान हुई तो वो भी उस देश्वेर के तरह भेड़ों के बीच पला हुआ शेर भी दहाड़ने लगा उसके भीतर का सत्व जग गया स्वामी विवेकारन जी यही कहते थे मेरे देश्वासियों सवा सो करोड देश्वासियों के भीतर अपार शक्ती है अपार सामर्त है इतना सामर्त है हमें अपने आपको पहचानने की जरूरत है हमारी भीतर की ताकत को पहचानने की जरूरत है और फिर जैसा स्वामी विवेकारन जी ने कहा था उस आत्म सम्मान को लेकर कि अपनी सही पहचान को लेकर घंप चल पड़ेंगे तो विजय होंगे और सफल होंगे और हमारा राष्ट भी विजय होगा सफल होगा मुझे लगता है हमारे सवा सो करो देश वासी भी सामरते वाहन है, स्वक्तिवाहन है हम भी बहुत विश्वास के साथ कड़े हो सकते हैं उन दिनों मुझे इमेल के द्वारा, सोशल मेडिया के द्वारा, फेस्बुक के द्वारा कई मित्र मुझे चिठी लिखते हैं एक गौतम पाल करके व्यक्ति ने, एक चिंता जताईए उसने कहा है कि जो स्पेशली एबल चाइल होते हैं उन बालकों के लिए नगरपाली का हो, महानगरपाली का हो, पंचायत हो उसमें कोई विशेश योजनाय होती रहनी चाहिए उनका होशला बुलंद करना चाहिए मुझे उनका इस हुजाव अच्छा लगा क्योंकि मेरा अपना अनुभव है जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था तो 2011 में एथेंस में जो स्पेशल आलिम्पिक होता है उसमें जब गुजरात के बच्चे गए और विजय होकर गए तो मैंने उन सब बच्चों को स्पेशल आलिम्पिक बच्चों को मेरे घर बुलाया था मैं दो घंटे उनके साथ बिताया था शायद वो मेरे जीवन को बहुत ही इमोश्टनल बड़ा प्रेरक वो घटना थी क्योंकि मैं मानता हूँ कि ये किसी परिवार में स्पेशल आलिम्पिक है तो सिर्फ उनके माबाप का दाई तो नहीं है ये पुरे समाज का दाई तो है परमात्मा ने सायद उस परिवार को पसंद किया है लेकिन वो बालक तो सारे राष्ट की जिम्मवारी होता है बाद में इस तना में इमोश्टनल टच हो गया था कि मैं गुजरात में स्पेशली एबल बच्चों के लिए अलग ऑलिम्पिक करता था हजारों बालक आते तो उनके माबाप आते थे मैं खुद जाता था ऐसा एक विस्वास का वातार प्यदा होता था और इसलिए बगवतमपाल के इस सुजाव जो उन्होंने दिया है इसके लिए मैं मुझे अच्छा लगा और मरामन कर गया कि मैं मुझे ये सुजाव आया है और मैं आप के साथ शेयर करूँ एक कथा में जो और भी ध्यान आती है एक बार एक राहगीर राषता की कनाना पर बैठा था और आते ही जाते है और सब को पूछ रहा था मुझे वहां पहुच रहा है कर रास्ता कहा है प्हले को पूचा दूसरे को पुचा चोफे को पूचा सब को पूचता ही रहता था और उसके बगल पेश funding पैटे थे वो सारा देख रहे थे, बाद में खड़ा हुआ, खड़ा होकर कि किसी को पूछने लगा, तो वो सजन खड़े होकर कि उसके पांस आए, उसने का देखो भाई, तुमको जहा जाना है न, उसका रास्ता इस तरफ से जाता है, तो उस रहागे लिए उसको बूछा, भाई साथ, आप इतनी देर से मेरे भगल में बैठे हो, मैं इतने लोगों को रास्ता पूछ रहा हूँ, कोई मुझे बताने ही रहा है, आपको पता था, तो आप को नहीं बताते थे, बोले मुझे भरोसा नहीं था, कि तुम सचमुच में चलन करके जाना चाहते हो या नहीं चाहते हो, या ऐसे ही जानकर के लिए पूछते रहते हो, लेकिन जब तुम खड़े हो गए, तो मेरा मन कर गया है, हाँ, अब तो इस आदमी को जाना है, पका लगता है, तब जाकर मुझे लगा है, कि मुझे आपको रास्ता दिखाना चाहिए, मेरे देशवासियों, जब तक हम चलने का संकल्प नहीं करते है, हम खुद खड़े नहीं होते हैं, तब रास्ते दिखाने वाले भी नहीं मिलेगे, हमें उंगली पके लिए चलाने वाले नहीं मिलेगे, चलने की शुरूआत हमें करनी पड़ेगी, और मुझे विश्वास है, कि सभा सो करूर देशवासी जुरू चलने के लिए सावर्थवान है, चलते रहेंगे, कुछ दिनों से मेरे पात जो अनेक शुजाव आते हैं, बड़े इंटरस्टिंग शुजाव लोग बेजते हैं, मैं जानता हूं कब कैसे कर पाएंगे, लेकिन मैं शुजाओं के लिए हैं, क्या भी ये शक्रियता जो है न तो उसकी पंजेकरन जो प्रक्रिया है वो आसान होनी चाहिए, मैं जुरूर सरकार में उसके लिए सूच ना करूँ का, कुछ लोगोन मुझे लिपकर के बेजा है, कि बच्चों को पांचवी कक्षा से ही, स्किल डवलप्मेंट सेखाना चाहिए, ताकि वो पढ़ते हुनर सिख ले, कारिगरी सिख ले, बहुत ही अच्या सुचा उनों दिखा है, उनों ये भी कहा है, कि युवाकों को ही कंपल सरी केल डवलप्मेंट होना चाहिए, उनकी पढ़ाई के अंतर, कुछ ने मुझे लिखा है, कि हर सौ मिटर पर एक ड़स्ट बीन होना चाहिए, स अगर आप मुझे कहीं पर भी कुछ सत्य घटना भेजेंगे, जो सकारात्मक हो, जो मुझे भी प्रेणा दे, देशवाश्यों को प्रेणा दे, अगर ऐसी सत्य घटना है, सबूत के साथ मुझे भेजोगे, तो मैं जुरूर जब मन की बात करूँगा, और जो चीज मेरे मन को छूगई है, तो वो बातें मैं जरूर देशवाश्यों तक पहुचाऊंगा, यह सारा मेरा बाच्चित करने का इरादा एक ही है, आओ, हम सब मिल करके, अपनी भारत माता की सेवा करें, हम देश को नई उचायों पढ़ ले जाएं, हर कोई एक कदम चले, अगर आप एक क परास करके विजय होने के संकल्प के साथ, कुछ अच्छा करने का निर्ने करने के साथ, हम सब प्रारम करें, आज मेरी शुप शुरूआत हैं, जैसा जैसा मन में आता जाएगा, भविश में जुरूर आपसे बातें करता रहूंगा, आज जो बातें मेरे मन में आई, वो ब प्यार बना रहेगा आप भी मेरे इस बात सुनने के बाद अगर मुझे कुछ कहना चाहते हैं जुरूर मेरे तक पहुचा दीजिए मुझे अच्छा लगेगा मुझे बहुत अच्छा लगा आज आप सबसे बाते करने के लिए और रेडियो के ऐसा सरलमाद्यम है कि मैं दूर तक पहुच पहुँँगा गरीब से गरीब के घर तक पहुच जाओंगा क्योंकि मेरा मरी देश की ताकत गरीब की जोपड़ी में हैं मरी देश की ताकत माता और बहन और नौजवानों में हैं मरी देश की ताकत किसानों में हैं मैं आपी के भरोसे भारत आगे बढ़ेगा ये भी स्वास ब्यक्त्र करता हूँ आपकी शक्ति में भरोसा है इसलिए मुझे भारत के भविश्य में भरोसा है फिर एक बार मैं आप सब को बहुत-बहुत धन्वाद देता हूँ आपने समय निकाला फिर एक बार बहुत-बहुत धन्वाद